आज हम आप लोगों को क्लोनिंग संवाहक अर्थात cloning vector के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। क्लोनिंग संवाहक एक छोटा DNA अणु है जो किसी उचित पोषक कोशिका में स्वतंत्र रूप से प्रतिकृति कर सकता है और जिसपे किसी विदेशी DNA को जोड़ा जा सकता है। कहने का मतलब यह है कि जो क्लोनिंग संवाहक है एक छोटा सा DNA अणु होता है और पोषक कोशिका में स्वतंत्र रूप से द्विगुणित होता है। आपको यहाँ पर बता दें कि क्लोनिंग अथवा क्लोन का अर्थ है अपने जनक, जनक यानी माता या पिता से शारीरिक और आनुवांशिक रूप से पूर्णतः समरूप होना। शारीरिक रूप से और आनुवांशिक, आनुवांशिक यानी जेनेटिक रूप से पूर्णतः समरूप होना, बिल्कुल वैसे ही होना। अर्थात क्लोन DNA का हर एक भाग मूल प्रति के बिल्कुल समान होता है। जैसे मूल प्रति होती है बिल्कुल वैसे ही क्लोन DNA का हर एक भाग समान होता है। तो इस तरह से किसी भी जीव का प्रतिरूप ही क्लोन कहलाता है, यानी कोई भी जीव हो उसका प्रतिरूप क्या कहलाएगा, क्लोन कहलाएगा। और वाहक वह DNA अणु है जिसमें किसी पोषक कोशिका में द्विगुणन अथवा रिप्लिकेशन की क्षमता होती है। यानी वाहक क्या है, तो वाहक वह DNA अणु होता है या संवाहक वह DNA छोटा अणु है जिसमें किसी पोषक कोशिका में द्विगुणन या रिप्लिकेशन की क्षमता होती है और उसमें क्लोन किए जाने वाले विजातीय DNA खंड को जोड़ा जाता है। विजातीय कहिए चाहे विदेशी DNA खंड को कहिए, जोड़ा जाता है। प्लाज्मिड्स तथा बैक्टीरियोफेज के DNA का वाहक DNA के रूप में उपयोग किया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो प्लाज्मिड्स है इसका प्रयोग कैसे करते हैं, तो जो कोई बाह्य DNA खंड है अथवा कह लीजिए कि कोई विदेशी DNA खंड है, उस विदेशी DNA खंड को प्लाज्मिड में डाल दिया जाता है। जो प्लाज्मिड है इसमें उस विदेशी DNA खंड को डाल दिया जाता है या निवेशित कर दिया जाता है और इस प्लाज्मिड को किसी पोषक कोशिका के अंदर प्रवेश करा देते हैं। पहले क्या किया कि प्लाज्मिड में उस विदेशी DNA को डाल दिया, अब पूरे प्लाज्मिड को ही पोषक कोशिका के अंदर प्रवेश करा दिया, डाल दिया। तो प्रवेश कराने के बाद क्या हुआ कि जो प्लाज्मिड था, प्लाज्मिड के साथ ही साथ जो विदेशी DNA था, विदेशी DNA भी रिप्लिकेट हो जाता है, द्विगुणित तो हो जाता है, या कह लीजिए कि उसका रिप्लिकेशन हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह से जो विषाणु बैक्टीरियोफेज होता है इसमें भी होता है, यानी बैक्टीरियोफेज में भी बिल्कुल इसी तरह से संवाहक का कार्य उससे भी लिया जाता है। तो अभी भी प्लाज्मिड्स का उपयोग अधिक किया जा रहा है, जो प्लाज्मिड है इसका उपयोग अधिक संख्या में, अधिक मात्रा में किया जा रहा है। आजकल वैज्ञानिकों ने विशेष प्लाज्मिड्स को रूपांतरित करके फास्मिड्स और कॉस्मिड्स का भी निर्माण किया है। यानी जो प्लाज्मिड्स था इसको रूपांतरित करके, रूपांतरित करना यानी रूप का अंतर करना, थोड़ा सा अंतर कर देना, तो अंतर करके फास्मिड्स और कॉस्मिड्स का भी निर्माण किया है और उन्हें वाहक DNA के रूप में उपयोग किया जा रहा है या संवाहक DNA के रूप में उपयोग करते हैं। तो कुल मिलाकर के प्लाज्मिड्स और बैक्टीरियोफेज को किया जाता था बहुत पहले से। अब क्या किया गया है, वैज्ञानिकों ने क्या किया कि जो प्लाज्मिड्स था इसको भी रूपांतरित करके दो बनाए, कौन कौन से, फास्मिड्स और कॉस्मिड्स। तो इन दोनों का भी निर्माण किया और इन दोनों का प्रयोग वाहक DNA के रूप में किया जा रहा है या इसका उपयोग वाहक DNA के रूप में हो रहा है।